Hi guys, welcome back to my channel. मैं हूं स्वीटी और आप देख रहे हो SparklingSouls. आज के वीडियो में हम बात करेंगे कि हमें Ek Din me Kitni सारी टेक्निक को डन करना चाहिए। बहुत सारे ना हमारे मन में टेक्निक से रिलेटेड सवाल रहते हैं, उसमें से एक सवाल ये रहता है कि हम Ek Din me Kitni Technique को डन करें ताकि ना हम अपने प्रोसेस को बहुत पावरफुली डन करें और हमें पता रहे कि हाँ हमने अपने तरफ से पूरा अंदर से जान लगाई है, इतनी पावर दी है, कर दिया इसे परफेक्टली डन। तो इस सवाल का जवाब ना आपके पास है। जी हाँ, आप में से अलग-अलग लोग जो कोई जॉब करते हैं, जो कोई घर पे रहते हैं, जो कोई पढ़ाई करते हैं, अलग-अलग लोग हैं। इन लोगों के हिसाब से, आप सबके हिसाब से ना आपको इसका आंसर पता है। मान लीजिए ना आपके पास टाइम नहीं है और आप बहुत बिजी रहते हो और पूरे दिन में आप अपने कामों के अलावा आप अपनी विश के लिए कुछ टाइम निकाल रहे हो और इस टाइम में आप कोई भी पावरफुल टेक्निक को डन कर रहे हो और उस टेक्निक को डन करने के समय आपको क्या करना है ये मैंने आपको बहुत सारी अपनी पिछली वीडियोस में बताया। हम कोई भी टेक्निक करते हैं तो उस टेक्निक में हमें क्या महसूस करना है, हमें क्या फील करना है कि जो चीज़ आप अपनी लाइफ में चाहते हो वो आपको मिल चुकी है। अब बस ये वाली बात को सिर्फ सोचना नहीं है, उसे महसूस करना है, अपने भीतर पकड़ के रखना है। उस जगह अगर आप बैठ के अपने विचारों में उन चीज़ों के बारे में सोचो ना, तो वहाँ आपको अपनी पूरी भावनाएं डालनी है, पूरा इमोशन डालना है, इमोशनली उस चीज़ को फील करके सोचना है। एग्जाम्पल के लिए मान लीजिए कि अचानक मैंने अभी इस मोमेंट पे ना नींबू को चख लिया, तो कैसे खट्टापन आपके मुंह में पानी आने लग जाता है। ये कैसे फील हुआ? तो उसका टेस्ट पता है, कैसे अचानक से पानी आ जाता है। आपकी भावनाओं ने आपको बता दिया कि आपके मुंह में, आपकी ज़बान पे नींबू का रस आ गया। आपने फील किया ना, जबकि आपके मुंह में अभी नींबू का रस नहीं है। तो इसी तरह जब आप अपने इमेजिनेशन में, अपने पिक्चर में, अपने विश में उस चीज़ को महसूस करते हो कि ये चीज़ अभी इस मोमेंट पे आपकी लाइफ में है, तो इस जगह आपको उस भावनाओं को डालना है, अपने पूरी सेंसेस को डालना है, आंख बंद करके एक पल ये महसूस करना है कि ये चीज़ जो मेरी लाइफ में मैं चाहता हूँ ना, अगर ये हो जाएगी तो मैं कैसा महसूस करूँगा, कैसा फील करूँगा, मुझे कैसा लगेगा। और जब आप इस चीज़ को बहुत सक्सेसफुली, पावरफुली फील करने में कामयाब हो जाते हो ना, तो आपने अपनी टेक्निक को पूरी तरह ईमानदारी से किया और पूरी तरह हंड्रेड परसेंट से किया। यहाँ अगर आप किसी भी एक टेक्निक में इस वाली फीलिंग को फील करने में बहुत अच्छी तरह सक्सेसफुल हो जाते हो, तो आपको कोई ज़रूरत नहीं है पूरे दिन में बहुत सारी टेक्निक करने का। एक टेक्निक एक समय बहुत पावरफुली आपने फील कर ली, आपका काम डन हो गया।
अब ये जो टेक्निक में आपने इस फीलिंग को फील किया ना, अगर आप इस फीलिंग को बहुत अच्छी तरह फील करते हो, दस मिनट फील करते हो, पंद्रह मिनट फील करते हो, आधे घंटे फील करते हो, कोई कोई लोग फोर्टी फाइव मिनट्स तक भी फील करते हैं लिखने के समय, विजुअलाइज करने समय, इतना खो जाते हैं कि उन्हें पता ही नहीं चलता है कि ये सच में हमारे साथ हो रहा है, रियलिटी में हो रहा है, इमेजिनेशन में हो रहा है कि मैं सपना देख रहा हूँ, ये हकीकतें नहीं समझ में आता है। बहुत सारे लोगों के साथ ऐसा होता है। अगर आप ऐसे कर रहे हो ना तो आप अपनी हर टेक्निक को बहुत पावरफुली कर रहे हो। और अगर आप ये सोच रहे हो कि अरे इस टेक्निक से ये चीज़ मुझे मिल जाएगी, इस टेक्निक को डन करने से मुझे ये चीज़ मिल जाएगी, थ्री सिक्स नाइन टेक्निक भी कर लूँ, विजुअलाइज भी कर लूँ, ये भी कर लूँ, वो भी कर लूँ, अरे सारी टेक्निक कर लूँ, कुछ छूट ना जाए, सब मिला दो, सब पकड़ लूँ, कैसे ना कैसे भी तो ये प्रोसेस डन होगा, वर्क करेगी, मेरी विश मिल जाएगी, ये सोच के कर रहे हो ना, तो वहाँ ना एक वो परफेक्ट फीलिंग नहीं है, वो एक इमोशनल वाली फीलिंग है ना कि आपकी विश मिल चुकी है, ये चीज़ की कमी है। और जब ये चीज़ की कमी है ना तो आप जितनी भी टेक्निक कर रहे हो ना, आप एक उतावलेपन से कर रहे हो कि ये भी करूँ, वो भी करूँ, ये भी खींचूँ, ये भी पावरफुल है, ये भी, ये भी, इस तरह से कर रहे हो। वहाँ अगर आप सारी Technique Done करोगे तो उस इमोशन को सोच के देखो, कर पाओगे, फील कर पाओगे उतना पावरफुली नहीं कर सकते हो। तो इसीलिए आपको वही टेक्निक पकड़नी है जिसको आप पूरी तरह अच्छी तरह इक्कीस दिन, तीस दिन या चालीस दिन तक कर सको। ज़रूरत से ज़्यादा टेक्निक आपको नहीं करनी है ताकि ये पावरफुल प्रोसेस, ये जो पावरफुल संकल्प आपने लिया है ना, ये आपका टूटे। और अगर आप ऐसे पर्सन हो जिसके पास अभी टाइम है, आप घर पे हो, आपके पास बहुत टाइम है, आपने आपने अपनी टेक्निक जो उठाई है उनको पावरफुली कर लिया है और पूरे दिन आप नहीं चाहते हो कि कुछ नेगेटिव वाइब्रेशंस वाले लोगों से बातें करना, टीवी देखना, कुछ भी ऐसी चीज़ें आप नहीं चाहते हो करने का मन है और आपके पास बहुत टाइम है, आपको मन कर रहा है कि अपनी विश के लिए अब मैं क्या कर सकता हूँ, तो इस जगह मैं आपके साथ एक बहुत खूबसूरत सी चीज़ शेयर कर रही हूँ। अब आपको ना सोने पे सुहागा टेक्निक करना है। सोना मतलब क्या? सोना मतलब वो सोने वाला सोना नहीं, सोना मतलब जो अभी तक आपने इतनी पावरफुली अपनी प्रोसेस में वो गोल्ड, वो पावरफुल एक स्ट्रॉन्ग वाइब्रेशन जो फील की है ना, अब इसके बाद सोने पे सुहागा टेक्निक आप लगा रहे हो। आप अब अपनी एक पेन उठाओ, एक नोटबुक उठाओ और पेन उठाओ और लिखो कि मेरी लाइफ में अगर ये चीज़ें मुझे मिल जाएगी तो ऐसी कौन सी पांच बातें हैं जो मैं फील करूँगा। एक एक करके पॉइंट बना बना के लिखो और लिखने के बाद ना हर एक पॉइंट के बाद ये फील करो, thank you universe मुझे ये चीज़ आपने दे दी, thank you universe मुझे ये चीज़ मिल गई, मैं बड़ा अच्छा फील कर रहा हूँ, मुझे बहुत अच्छा लग रहा है। अगर आपके पास टाइम है और उस टाइम में आपको कोई हड़बड़ी नहीं है, पूरा सुकून है, आप अपने खुद के साथ एक हो, तो आप जब ये चीज़ें करोगे ना तो आप अपना हंड्रेड परसेंट दोगे उस फीलिंग में। और जब आप अपना हंड्रेड परसेंट उस फीलिंग में दे रहे हो तो आप बहुत पावरफुली उस पॉजिटिव वाइब्रेशन जो आपकी यहाँ पे है ना, इसको और ऊपर ले जाओगे।
अगर आप बहुत सारी अलग अलग टेक्निक जो आप करते हो तो आप फील कीजिए कि क्या उस जगह मैं खो जा रहा हूँ, क्या ये महसूस कर रहा हूँ कि ये जो चीज़ मेरी लाइफ में मैं चाहता हूँ वो मुझे मिल गई है। और अगर आप ये सक्सेसफुली करने में कामयाब हो जाते किसी एक टेक्निक में भी ना, तो आपको कोई ज़रूरत नहीं है बहुत सारी टेक्निक करने की। हम आपको टेक्निक अलग अलग इसलिए बताते हैं ना ताकि आपको जो टेक्निक करने में मज़ा आ रहा है, एक्चुअल में वो फीलिंग जाग रही है, आप उस टेक्निक को लीजिए और उसे कंटिन्यू कीजिए। जब आप ये सोच के ज़्यादा बिना कैलकुलेशन लगा के, बिना सोच के सुबह ये, शाम को ये, रात को ये, दिन को ये, अभी ये, बाद में वे, इस तरह से चीज़ें बंद करते हो और बैठते हो और फील करते हो दिल से, उसके साथ एक परफेक्ट वाइब्रेशनल मैच बनाते हो, तब आपकी हर एक विश आपके पास कैसे खिंच के आती है, यूनिवर्स को आप कितना स्ट्रॉन्ग मैसेज भेजते हो ना, आप सोच भी नहीं सकते। सो गाइस, अब हम मिलते हैं नेक्स्ट वाले वीडियो में, तब तक आप अपना ध्यान रखिए और खुश रहिए। Bye bye.